Shamita और Tejasswi Ne Chori Par Kiya Sawal. Pratik के जंगलवासियों को खाना पूछने पर हुआ बवाल। T V reality show Bigg Boss season fifteen में जंगलवासी मौज उड़ा रहे हैं और मुख्य घर के लोग लग्जरी आइटम को तरस रहे हैं। Bigg Boss के घर में लग्जरी आइटम के साथ साथ खाने के आइटम की भी जमकर चोरी हो रही है। जंगलवासी जब चोरी करते हैं तो वो मुख्य घरवासियों का ख्याल नहीं रखते और उनके लिए बिना कुछ छोड़े वहां से सारे सामान गायब कर देते हैं। Shamita और Tejasswi ने बटर की चोरी पर घर वालों को फटकार लगाई और उन्हें ये कहा कि अगर तुम्हें कुछ सामान चाहिए तो कम से कम बता कर लीजिए, क्योंकि खाने के सामान के लिए मना करना हमें भी अच्छा नहीं लगता है। और अगर आप कुछ सामान ले रहे हैं तो इस बात का ख्याल ज़रूर रखें कि मुख्य घरवासियों के लिए वो सामान बचा रहे। जिसके बाद कॉफ़ी चोरी की घटना सामने आई। दरअसल विशाल खुद ईशान को कॉफ़ी चुराने का मौका दे रहे थे, ये साफ तौर पर दिखाई दिया है। लेकिन बाद में विशाल ने ये बताया कि उन्होंने उमर को ये कहा था कि वो कॉफ़ी चुरा सकता है और वो चुराने में उसकी मदद नहीं कर सकते। वहीं मुख्य घर के लोग प्रतीक से इस बात के लिए नाराज़ नजर आए कि वो जंगलवासियों को खाना ऑफर कर रहे थे, जबकि ऐसा अलाउड नहीं है। और इसी बात को लेकर घर में ज़बरदस्त हंगामा देखने को मिला। इसे देखकर करण कुंद्रा कह रहे थे कि देखो, मैंने पहले ही कहा था कि मुख्य घर में जाने के बाद इनके बीच बहुत ज़्यादा दिनों तक बॉन्डिंग अच्छी नहीं रहेगी और इनके बीच अब लड़ाई शुरू हो गई है। Bigg Boss से जुड़ी इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स के ज़रिए हम तक ज़रूर पहुंचाएं।